अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Sabi Baking Delights. आज की हमारी रेसिपी जो है आपको पता है no fail cake recipe है। इसकी रेसिपी से अगर आप बिगनर हैं, आपको cake बनाना बिल्कुल नहीं आता, आपका cake हमेशा फेल हो जाता है, आपका cake अच्छे से राइज नहीं होता, डोम बन जाती है या कच्चा रह जाता है, तो आज की रेसिपी से इंशाअल्लाह आपके cake के ये सारे मसले दूर हो जाएंगे। आप इस cake को ट्राई करें, क्योंकि इसका नाम ही नो फेल Chocolate cake है, तो इसके फेल होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो आप ज़रूर ट्राई करें और अपने फीडबैक से आगाह करना मत भूलें नीचे कमेंट सेक्शन में। सो चलें स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हमें चाहिए होंगे एग्स। यहाँ मैंने 4 एग्स लिए। 4 एग्स जो है मैंने रूम टेम्परेचर पर लिए। कभी भी आपको ठंडे एग यूज़ नहीं करने हैं अपने cake बेकिंग के लिए, ठीक है। एक तो ये हम लोग मिस्टेक कर देते हैं कि हम लोग ठंडी जो रेफ्रिजरेटर की चीज़ होती है उसको भी यूज़ कर लेते हैं बेकिंग में, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ठीक है। आपको रूम टेम्परेचर में चीज़ लेनी है। सेकेंड, हमने इसमें ऐड करनी है शुगर, और शुगर मैंने यहाँ पर ऐड की half cup and 3 tablespoon sugar इसमें ऐड करेंगे। और इसके बाद हम हैंड से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे बीटर के साथ ही, ताकि आपको पता है कि शुगर जो है वो जब हम अच्छे से मिक्सिंग करेंगे बीटर के साथ तो वो उड़ती है। तो क्योंकि ये पाउडर फॉर्म में होती है तो इसलिए हमें थोड़ा सा अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद जो है बीटर ऑन करना है। पहले बीटर को हमें स्लो स्पीड पे रखना है और उसके बाद जो है ग्रेजुअली इसकी स्पीड तेज़ करनी है। और हमें एग कहाँ तक बीट करने हैं, हमें एग तब तक बीट करने हैं जब तक हमारे एग जो है वो अपने नॉर्मल साइज़ से 3 गुना उनका साइज़ ज़्यादा ना हो जाए, ठीक है। जैसे ही आपको लगे अच्छे से फ्लफ़ी हो चुके हैं और आपका जो एग का साइज़ है वो बढ़कर 3 गुना हो चुका है, तो आपको वहीं पर अपनी बीटिंग जो है वो रोक देनी है। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी अगर आपको शुगर लेनी है तो वो आपको आइसिंग शुगर लेने की ज़रूरत नहीं है, वो थोड़ी कॉस्टली भी पड़ती है, ठीक है। आपको शुगर नॉर्मल शुगर जो मिलती है मार्केट से उसको लेके, और आपका जो जहाँ जिसमें आप स्पाइसेस पीसते हैं और जो ग्राइंडर होता है छोटा सा, आप उसमें भी ये काम कर सकते हैं। जो हमारा जूसर ब्लेंडर के साथ छोटी सी वो आती है ना ग्राइंड करने के लिए चीज़ें, स्पाइसेस वगैरह, आप उसमें भी शुगर को कर सकते हो, ठीक है। और ईजीली उसमें हो जाती है, पाउडर फॉर्म बन जाता है, तो उसके साथ ही इसमें मिक्स कर देंगे। और आपको बिल्कुल सॉफ्ट हैंड रख के जो है वो इसको अच्छे से मिक्सिंग करना है। बस राउंड राउंड जो है वो आपको घुमाते जाना है इसको, और हर जगह से इक्वली आपको करना है ये काम। और इसके साथ ही मैं करूँगी आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप बहुत अच्छी चीज़ जो है वो मिस कर रहे हैं। यहाँ पे फ्री बेकिंग कोर्स जो है वो ऑन गोइंग है, और फ्री बेकिंग कोर्स में प्रैक्टिकली जो है वो फर्स्ट क्लास है हमारी cake की आज। इसके अलावा पहले जो है वो बेसिक लेवल पर जो है एसेंशियल टूल्स आपको कौन से लेने हैं इसके बारे में मैं सारा गाइडलाइन आपको दे चुकी हूँ। आप वो वीडियो भी यहाँ पे एंड स्क्रीन में देखेंगे, और मैं नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स उसमें भी उसको पिन कर दूँगी उसका लिंक। अच्छा जी, वापस आ जाते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ऑल पर्पज़ फ्लोर जो है वो 1 कप लिया ड्राई इंग्रेडिएंट्स में, और उसको मैंने अच्छे से सीव कर लिया। सीव करने के बाद मैंने जो है उसमें बेकिंग पाउडर मिक्स कर दिया, क्योंकि मेरा बेकिंग पाउडर ऑलरेडी बहुत अच्छे से पाउडर फॉर्म में है। अगर आपका थोड़ी सी गुठलियाँ सी बनी हुई हैं, तो आपको वो भी अपने ऑल पर्पज़ फ्लोर के साथ ही उसको सीव करना है। इसके साथ ही मैंने इसमें 2 पिंच सॉल्ट के ऐड कर दिए थे और लास्ट पर जो है मैंने इसमें बेकिंग पाउडर ऐड किया 1 टीस्पून, ठीक है। और कोको पाउडर भी क्योंकि मेरा बहुत अच्छे से जो है वो पाउडर फॉर्म में था तो इसलिए मुझे ज़रूरत नहीं थी इसकी सीव करने की, बट आपको सीव करके यूज़ करना है। और ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो आप अलग से भी मिक्स करके रख सकते हो। तो यहाँ पे आपको एक साथ सब चीज़ें ऐड नहीं करनी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको जो मतलब 1 कप फ्लोर आपने रखा हुआ है और आपको सारे का सारा ही ऐड करना है। आपको अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स को, जो कि है हमारा all purpose flour, baking powder और साल्ट और कोको पाउडर, ये 4 चीज़ें इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं ना, तो हमें ये सब चीज़ें जो है वो 3 पार्ट में डिवाइड करनी है और फिर थोड़ी थोड़ी करके इसमें ऐड करनी है, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो जो है वो मैंने स्किप की हुई है क्योंकि थोड़ा स्टोरेज का इशू था। तो आपको ये सब चीज़ें 3 पार्ट्स में डिवाइड करके ऐड करनी है, एक साथ सारी चीज़ें ऐड नहीं करनी है, ठीक है। लास्ट पर मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया और ऑयल जो है वो मैंने यहाँ पे हाफ कप ऐड किया था। इसके साथ ही मैंने इसमें चॉकलेट एसेंस ऐड किया, आप इसमें वनीला एसेंस भी ऐड कर सकते हो चॉकलेट एसेंस की जगह। और यहाँ पे मिल्क जो है वो मैंने 4 टेबल स्पून ऐड किया। इसमें मिल्क भी जो है मैंने यहाँ पे रूम टेम्परेचर पर लिया था और मिल्क को भी जो है वो मैंने स्टेन कर लिया था अच्छे से, ताकि उसमें जो है वो ना जाए, क्या उसको कहते हैं यार, किसी टाइप की क्रीम ना जाए, ठीक है। हमें जस्ट मिल्क चाहिए। तो इसकी अब जो फोल्डिंग है वो आपको बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से करना है, जैसे हम नॉर्मल मिक्सिंग करते हैं वैसे बिल्कुल नहीं करना। इसको कट एंड फोल्ड मेथड कहते हैं। इसमें हम स्पैचुला को पहले नीचे लेके जाते हैं, ठीक है, कट करते हैं बैटर को, उसके बाद ऊपर ला के उसको फोल्ड कर देते हैं, ठीक है। इसको कहते हैं कट एंड फोल्ड मेथड। और ये बहुत सॉफ्ट हैंड से करना होता है हमें, ऐसा नहीं है कि मतलब जैसे हम नॉर्मल मिक्सिंग करते हैं, जैसे हम हंडिया वगैरह बनाते हैं या कोई इस तरह के खाने वगैरह बनाते हैं उसकी मिक्सिंग करते हैं, बिल्कुल नहीं। आपको बहुत सॉफ्ट हैंड रखना है, बिल्कुल प्यार से बच्चों को जैसे डील करते हैं ना वैसे आपको प्यार से इसको करना है, ठीक है। इसके बाद मैंने यहाँ पे मोल्ड ले लिया और मोल्ड इसके लिए मैंने 7 इंच का लिया था, ठीक है। ये हाइटेड मोल्ड मैंने इसके लिए लिया है और इसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया। ग्रीस आप बटर के साथ भी कर सकते हो और आप ऑयल के साथ भी कर सकते हो, it's up to you. और इसके बाद मैंने इसमें अपना सारा बैटर जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया। अच्छा जी, स्पैचुला का फ़ायदा ये होता है कि ये बहुत अच्छे से मिक्सिंग करता है, दूसरा ये कि आपके बैटर को बहुत अच्छे से क्लीन करता है, तो स्पैचुला भी मस्ट होता है। इसके बाद हम इसको अच्छे से टैप करेंगे। प्री हीटेड ओवन में मैंने 35 टू 40 मिनट के लिए इसको बेक किया और ये बहुत अच्छे से बेक हो गया है। ये देखें जी, काफ़ी अच्छा जो है वो मेरा बेक हो चुका है cake. बेक करने के बाद इसको मैं 10 टू 15 मिनट के लिए कूल डाउन होने के लिए रख दूंगी। और जब ये कूल डाउन हो गया तो मैंने इसके बाद इसको साइड से जो है इस तरह अलग कर लिए। इसके किनारे बेकिंग मोल्ड से अलग करना ज़रूरी होता है और आप इसमें नीचे बटर पेपर रख के भी बेक कर सकते हैं। और ये इसलिए ज़रूरी होता है कि आपका जो cake का बॉटम होता है वो स्टिक नहीं होता है और इजीली बाहर निकल आता है। और इसको किनारों से अलग करने के बाद हम ऊपर एक प्लेट रख देंगे, ठीक है, जिसमें भी हमें निकालना है, चाहे तो आप cake बोर्ड रख दो। और इसके बाद इसको उल्टा कर लेंगे और ऐसे रखेंगे। उल्टा करने के बाद हमें उसके ऊपर जो है वो थोड़ा सा ऐसे हाथ को बस प्रेस करना है ताकि अगर स्टिक भी हुआ हुआ है तो वो इजीली बाहर निकल आए। ये देखें ऐसे थोड़ा सा उसको जेंटली हिलाएं, आपको बहुत ज़ोर से हिलाना नहीं है, और बहुत आराम से इसको हिला के इसको बाहर निकाल लें और इजीली आपका cake बाहर निकल आएगा। कल 4 PM जो है वो हमारा इंशाल्लाह लाइव सेशन होगा, जिसमें आप अपने cake से रिलेटेड आपको कोई भी क्यूरीज और कोई भी क्वेश्चन है वो आप कर सकते हो। मेरी जो है OTG oven की क्लासेस गई हैं, उसके रिलेटेड आपकी कोई क्वेश्चन है वो आप उसमें भी मुझसे पूछ सकते हो। इसके अलावा आपके बेकिंग के कोई इश्यूज़ हैं, जो भी मेरा कोर्स ऑन गोइंग है उससे रिलेटेड आप क्वेश्चंस उसमें कर सकते हैं। लास्ट पर मैं आपको इसको कट करके भी दिखाऊंगी कि कितना इजीली जो है ये कट हो रहा है और कितना मज़े का इसका टेक्सचर बना है। और आप इसको ऊपर से डेकोरेट भी कर सकते हो, वो भी इंशाल्लाह मैं आपको दिखाऊंगी कि आप सिंपल वे में कैसे cake को डेकोरेट कर सकते हो, चॉकलेट के साथ, चॉकलेट गनाश के साथ। ऊपर आप हल्का फुल्का जो है वो स्प्रिंकल्स भी ऐड कर सकते हो। और ये देखिए मैं आपको प्रेस करके भी दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट बना है ये cake. और थोड़ा सा मैं कैमरे को फोकस कर लूँ और मैंने फ्लैश लाइट भी ऑन कर दिया ताकि ठीक से आपको नज़र आए। ये देखें मैं अच्छे से प्रेस कर रही हूँ और ये देखें कितना मज़े से जो है वो दोबारा वापस को आ रहा है, मतलब ये काफ़ी सॉफ्ट है। तो I hope कि आपका भी cake इसी तरह बनेगा और आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। हमारी नेक्स्ट क्लास जो है वो इंशाल्लाह no fail vanilla cake पे होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.
Thanks for watching.